So hello guys so guys जो स्मार्टफोन पहले हमें 15 से बीस हजार में देखने को मिलते थे, वही सेम स्पेसिफिकेशन वाले स्मार्टफोन हमें अब 12 से तेरह हजार रुपए में देखने को मिल जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं इन्हीं स्मार्टफोन के बारे में बात करूंगा, जिसमें आपको काफी अच्छे गेमिंग और तगड़े चिपसेट देखने को मिल जाएंगे और काफी अच्छे कैमरा सेंसर और फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने मिल जाएगा। और इतना ही नहीं दोस्तों, आपको सुपर एमोलेड के साथ साथ हायर रिफ्रेशिंग रेट भी देखने मिल जाएगा। सो गाइस अगर आपका बजट तेरह हजार का है तो आप इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और चैनल पर नया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक जरूर करें। तो चलिए बात करते हैं उन यूजर्स की जिन्हें मूवीज वगैरह देखने का काफी ज्यादा शौक है। तो वो देख सकते हैं सैमसंग की तरफ से एफ फिफ्टी टू। तो वैसे तो यार इसका डिजाइन वगैरह काफी अच्छा देखने को मिल जाएगा और वहीं इसके बैक में आपको पॉलीकार्बोनेट का प्रोटेक्शन मिल जाएगा। और इसी के साथ दोस्तों इसमें आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर और इस स्मार्टफोन में एंड्रॉइड 11 देखने को मिल जाएगा। बात करें इसके मेन फीचर्स की तो यहाँ पर आपको मिलेगी 6.4 इंचेस की H D plus super AMOLED display और इसी के साथ 90 हर्ट्ज का रिफ्रेशिंग रेट और 600 निट्स ब्राइटनेस भी दी गई है। तो ओवरऑल डिस्प्ले क्वालिटी काफी अच्छी दी गई है। तो इसी के साथ यहाँ पर आपको बैक में चार कैमरा सेंसर देखने मिलेंगे, जहाँ पर मेन कैमरा देखने मिल जाएगा 48 मेगापिक्सल का, तो 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने मिल जाएगा। और उसी के साथ इसमें 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी दिया गया है। तो ओवरऑल देखा जाए तो इसके फ्रंट और बैक दोनों कैमरा से आपको इमेज क्वालिटी काफी अच्छी देखने मिल जाएगी। तो बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं इस स्मार्टफोन के प्रोसेसर यानी कि परफॉर्मेंस की। तो इस सेट में आपको मीडियाटेक हीलियो जी एट्टी का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा, जो कि ट्वेल्व एन एम पर बेस्ड रहेगा। तो इस चिपसेट के साथ आप day to day task, multitasking में और अच्छी तरीके से गेमिंग भी कर पाएंगे। और इसी के साथ आपको 6000 मेगाहर्ट्ज की बैटरी दी गई है, जिसे चार्ज करने के लिए इसमें 15 वॉट का चार्जर भी इसके डिब्बे में मिल जाएगा। साथ ही इसमें चार जीबी की रैम, चौसठ जीबी इनबिल्ट स्टोरेज मिल जाएगा, जिसे आप वन टीबी तक एक्सपेंड कर पाएंगे। तो ओवरऑल गाइज ये स्मार्टफोन डिसेंट परफॉर्मेंस देगा। सो गाइज अगर आप चाहें तो इस स्मार्टफोन की ओर भी जा सकते हैं। ये आपको मिलेगा बारह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए में। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक स्मार्टफोन और है जो कि आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले प्रोवाइड करेगा, साथ ही फास्ट चार्जिंग, काफी अच्छे कैमराज और काफी अच्छी गेमिंग परफॉर्मेंस भी दे देगा। और ये स्मार्टफोन है रेडमी की तरफ से रेडमी नोट 10। बात करें इसके डिजाइन की तो यार देखने में ये काफी अट्रैक्टिव लगता है और साथ ही इसके बैक में आपको पॉलीकार्बोनेट की बैक देखने मिलेगी और इसमें भी आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर और एंड्रॉइड 11 का सपोर्ट भी देखने मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको एक और फीचर देखने मिल जाएगा, वो है वाटर और डस्ट प्रोटेक्शन का। इसका मतलब गाइज आपका स्मार्टफोन हल्के फुल्के पानी में सर्वाइव कर सकता है। तो अब बात करें इसके मेन फीचर्स की तो इसमें भी आपको 6.4 इंचेस की F H D plus super AMOLED display मिल जाएगी। उसी के साथ इसमें काफी अच्छी ब्राइटनेस और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन भी दिया गया है। तो ओवरऑल डिस्प्ले क्वालिटी में यहाँ पर आपको कोई भी कमी देखने नहीं मिलेगी। तो इस फोन में भी आपको बैक में चार कैमरा सेंसर देखने मिलेंगे, जिसका मेन प्राइमरी लेंस होगा 48 मेगापिक्सल का, जिसमें 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने मिल जाएगा। तो बात करें सेल्फी की, जिसमें आपको 13 मेगापिक्सल की सेल्फी कैमरा दिया गया है।
तो यहाँ पर भी आपको फ्रंट और बैक दोनों कैमरा से काफी अच्छी परफॉर्मेंस देखने मिल जाएगी। तो बात करें इसके परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर भी आपको कोई भी कमी देखने नहीं मिल रही है। तो ये स्मार्टफोन आता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 678 चिपसेट के साथ, जहाँ पर आपको 11 एनएम की टेक्नोलॉजी मिलेगी और इसी के साथ इसमें आप मल्टीटास्किंग और काफी अच्छी तरीके से गेम वगैरह खेल पाएंगे। और इतना ही नहीं, इसमें आपको 5000 मेगाहर्ट्ज की बैटरी दी गई है, जिसे चार्ज करने के लिए इसमें 33 वॉट का चार्जर इसके डिब्बे में ही मिल जाएगा। सो ओवरऑल गाइस ये स्मार्टफोन भी काफी अच्छा रहेगा। तो अगर आप चाहें तो स्मार्टफोन की ओर भी जा सकते हैं। तो ये स्मार्टफोन मिलेगा आपको चार जीबी रैम, चौसठ जीबी स्टोरेज के साथ बारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए की प्राइस पर, जिसे आप एक्सपेंड कर पाएंगे पाँच सौ बारह जीबी तक। सो वैसे गाइज अगर आप एक तगड़े गेमर हैं और आपको एक गेमिंग स्मार्टफोन चाहिए तो आप देख सकते हैं Realme Narzo 30 four G. So guys इसका जो डिजाइन है वो काफी अच्छा दिया गया है। और गाइज इसका डिजाइन आपको कैसा लगता है प्लीज मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो इसमें भी आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने मिलेगा और स्मार्टफोन भी आपको एंड्रॉइड 11 पर देखने मिल जाएगा। सो गाइस बात करें इसके मेन फीचर्स की, तो इसमें आपको 6.5 इंचेस की एफ एच डी प्लस डिस्प्ले देखने मिल जाएगी, जिसमें भी 90 हर्ट्ज का रिफ्रेशिंग रेट दिया गया है। और साथ ही आउटडोर के लिए भी इसमें ब्राइटनेस काफी तगड़ी दी गई है। तो ओवरऑल प्राइस के हिसाब से इसकी डिस्प्ले क्वालिटी काफी अच्छी देखने मिल रही है। और इसी के साथ आपको बैक में तीन कैमरा सेंसर देखने मिलेंगे, जहां पर मेन कैमरा देखने मिलेगा 48 मेगापिक्सल का, और वहीं 2 मेगापिक्सल का माइक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने मिल जाएगा। लेकिन गाइज यहाँ पर आपको कोई अल्ट्रा वाइड लेंस नहीं दिया गया है, तो इस बात का थोड़ा ख्याल रखना होगा। और साथ ही इसमें आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। तो ओवरऑल कैमरा परफॉर्मेंस आपको प्राइस के हिसाब से काफी डिसेंट दी गई है। और गाइस मैं पहले ही बता चुका हूँ इसमें आपको गेमिंग के हिसाब से काफी तगड़ा चिपसेट देखने मिलेगा, जो कि आपको पहले 15 से 16 हजार की प्राइस में देखने मिलता था। अब वही चिपसेट इस प्राइस के अंदर देखने मिल जाता है, जो कि है मीडियाटेक हीलियो जी नाइन्टी फाइव का। साथ ही ये ट्वेल्व एन एम पर बेस्ड रहेगा, जिसमें डे टू डे टास्क और मल्टीटास्किंग में भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। और इसी के साथ आपको पांच हजार मेगाहर्ट्ज की बैटरी और 30 वॉट का फास्ट चार्जर का सपोर्ट दिया गया है। सो गाइस प्राइस के अकॉर्डिंग ये काफी तगड़ा फोन है, लेकिन प्राइस को कम करने के लिए यहाँ पर कंपनी को थोड़ा बहुत कंप्रोमाइज करना पड़ता है। तो यहाँ पर आपको अल्ट्रा वाइड लेंस नहीं दिया गया है। सो गाइस अगर आप इस स्मार्टफोन के बारे में इंटरेस्टेड हैं तो आप इस स्मार्टफोन को परचेज कर सकते हैं। तो ये स्मार्टफोन आपको मिलेगा दो वेरिएंट में। तो यहाँ पर आपको चार चौसठ वाला देखने मिल जाएगा बारह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए में, और वहीं पर छह एक सौ अट्ठाईस वाला देखने मिल जाएगा चौदह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए में। लेकिन बैंक ऑफर्स वगैरह अप्लाई करके आप इसे तेरह हजार में भी परचेज कर पाएंगे। सो गाइस कुछ यूजर्स फ्यूचरिस्टिक स्मार्टफोन परचेज करना चाहते हैं, मतलब कि 5G स्मार्टफोन, तो यहाँ पर आपको 5G मिल जाएगा पोको की तरफ से, पोको M3 Pro 5G। तो बात करें डिजाइन की, तो ये स्मार्टफोन आपको डिजाइन में काफी अच्छा देखने मिल जाएगा। साथ ही यहाँ पर आपको प्लास्टिक की फ्रेम देखने मिल जाएगी, साथ ही साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट दिया गया है, और साथ ही ये स्मार्टफोन आपको एंड्रॉइड 11 पर देखने मिल जाएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ते हुए बात करते हैं इस डिवाइस के मेन फीचर्स की। तो इस फोन में आपको मिल जाएगी 6.5 इंचेस की IPS LCD full HD plus display, जहां पर आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेशिंग रेट दिया गया है, और साथ ही कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन भी दिया गया है।
तो ओवरऑल डिस्प्ले क्वालिटी आपको काफी अच्छी दी गई है। साथ ही गाइस इसमें आपको तीन कैमरा सेंसर देखने मिल जाएंगे, जिसमें मेन कैमरा देखने मिल जाएगा 48 मेगापिक्सल का और इसी के साथ 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी देखने मिल जाएगा। तो ओवरऑल कैमरा परफॉर्मेंस भी आपको एवरेज देखने मिल जाएगी। तो अब बात करते हैं इस डिवाइस के परफॉर्मेंस के बारे में। तो यहाँ पर आपको मिलता है मीडियाटेक डायमेंसिटी 700U का लेटेस्ट चिपसेट, जो कि 7 एन एम पर बेस्ड रहेगा। सो गाइस यहाँ पर आप अगर गेमिंग करना चाहते हैं तो आप तगड़ी गेमिंग कर पाएंगे। और साथ ही इसमें आपको 5000 मेगाहर्ट्ज की बैटरी देखने मिल जाएगी, जिसमें आपको 18 वाट की चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है। और साथ ही इसमें आपको मिल जाएगी चार जीबी की रैम, चौसठ जीबी इंटरनल स्टोरेज के साथ। सो गाइस ये स्मार्टफोन आपको चार जीबी चौसठ के साथ मिलेगा तेरह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। लेकिन यार अगर आप बैंक ऑफर्स वगैरह अप्लाई करते हैं तो स्मार्टफोन भी आपको तेरह हजार रुपए में देखने मिल जाएगा। बट अगर आपको इससे बेटर कैमरा चाहिए तो आप Redmi का Redmi Note 10T को चेकआउट कर सकते हैं। और स्मार्टफोन भी आपको बिल्कुल सेम स्पेसिफिकेशन साथ मिलेगा जैसा कि आपको Poco M3 Pro 5G smartphone में देखने मिला था। तो ये स्मार्टफोन भी आपको तेरह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में मिलेगा, लेकिन इसे भी आप बैंक ऑफर्स वगैरह अप्लाई करके तेरह हजार रुपए में परचेज कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं उन यूजर्स की जिन्हें क्लियर स्टॉक एंड्रॉइड काफी ज्यादा पसंद है, जिन्हें काफी अच्छा कैमरा, अच्छी खासी और काफी तगड़ी गेमिंग परफॉर्मेंस चाहिए। सो गाइस वो देख सकते हैं यहाँ मोटो की तरफ से मोटो जी फोर्टी फ्यूजन, जिसके बैक में आपको प्लास्टिक बिल्ड क्वालिटी दी गई है, जहाँ पर आपको वाटर और डस्ट का प्रोटेक्शन दिया गया है। और साथ ही इसके बैक में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर देखने मिल जाएगा और ये स्मार्टफोन आपको एंड्रॉइड 11 पर देखने मिल जाएगा। तो अब बात करते हैं इस स्मार्टफोन के मेन फीचर्स की। तो यहाँ पर आपको मिल जाएगी 6.8 इंचेस की F H D plus I P S L C D display, जहाँ पर आपको 120 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेशिंग रेट देखने मिल जाएगा और इसके साथ एच डी आर वन का सपोर्ट देखने मिल जाएगा। तो ओवरऑल डिस्प्ले क्वालिटी आपको काफी अच्छी देखने मिल जाएगी। तो अब बात करते हैं इसके कैमरा की। तो यहाँ पर आपको बैक में तीन कैमरा सेंसर दिए हैं, जहाँ पर मेन कैमरा देखने मिल जाएगा 64 मेगापिक्सल का और इसी के साथ 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने मिल जाएगा। साथ ही बात करें सेल्फी की, तो यहाँ पर आपको 16 मेगापिक्सल की सेल्फी दी गई है। तो ओवरऑल प्राइस के हिसाब से इसमें कैमरा परफॉर्मेंस काफी अच्छी दी गई है। तो बात करें इस स्मार्टफोन के परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर आपको मिलेगा क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 732G का चिपसेट, जो कि आपको एट एन एम पर मिल जाता है और इस प्रोसेसर को काफी अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज किया गया है। साथ ही इसमें आप 60 एफ पी एस तक की गेमिंग काफी अच्छी तरीके से कर पाएंगे। और इसी के साथ इसमें आपको मिल जाएगी 6000 मेगाहर्ट्ज की बड़ी बैटरी, जहां पर आपको 20 वाट की चार्जिंग सपोर्ट भी देखने मिल जाएगा। सो गाइज अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं और आप इस फोन को परचेज करना चाहते हैं तो स्मार्टफोन आपको मिलेगा चौदह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए में। लेकिन गाइज सेल वगैरह के टाइम पर और बैंक ऑफर्स अप्लाई करके ये स्मार्टफोन भी आप तेरह हजार के प्राइस पर परचेज कर पाएंगे। सो गाइज अगर आपको कोई डाउट है प्लीज हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं और आपके अपने हिंदी चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक जरूर करें। Thanks for watching.